हेलो दोस्तों टेक्टॉक ट्रिक्स यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने सिस्टम को कैसे विदिन 5-7 सेवन सेगें के अंदर हम कैसे अपने सिस्टम को स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों कभी-गभी ऐसा होता ह है कि हमारा system system in starts-up applications हौते हैं software होते हैं कि इसलिए हमारा computer slow होने के वाद सिस्टम open होता है तो आई हम कैसे हम अपने system में ऐसे setting करें जिसे अंपने system को within 5-10 सेङर्म के अंदर स्टार्ट कर सेब अचली देखते हैं कि अगर आप तक मेरा टिक टॉक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी कोई ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियो पोस्ट करूं सबसे पहले आपके पास पहुँझा है करने के लिए आपको यहाँ पर एक सब्सक्राइब के फॉपन के लिए आपके पास दोजरीके हैं धेकि याँ तो आप यहाँ पर विनुपे कंत्क हलते है यह सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर एक और option है आपके पास shortcut की window plus R की प्रेस करके भी आप run desktop app को ला सकते हैं तो दोस्तों आप window plus R की प्रेस करके या फिर जैसे आप चाहे वैसे यह run window ला दीज़ें फिर हम इसमें type करेंगे msconfig msconfig उसके बाद से ok प्रेस करतेंगे जैसे हम उसके प्रेस करेंगे थोड़ दिरिक बाद यह उस दिरिक बाद आपके पास यह window appear हो जाएगी अब इसमें आप देखेंगे तो basically सारे system यह normally start up होता है अगर आपका window ज्यादे time लेता है start होने में तो आपका हो सकता है कि नॉर्मल start up पे आपका यह click दो तो आप इसको selective start up पे click कर लिजे और यह इन दो option पे चेक कर लिजे उसके बाद यहाप next menu में boot में आप जाएगे फिर आप यहाँ पे देखेंगे no GUI boot आप यहाँ पे click कर दीजे no GUI boot दोस्तों GUI boot मतलब जो ग्राफिक जो जितने भी starting में load होते हैं ignore करते हुए यह आपके window को boot कर देगा जल्दी से जल्दी और यहाँ पे आप time out कर दीजे 7 या 5 जो भी आप करना चाहें फिर उसके बाद से आप यहाँ पर देखेंगे advance option का एक button इस पर click करिए फिर आप से इधर इधर आप देखेंगे तो नंबर आप processes इस पर आप click करिए और इसको maximum टू कर दीजे फिर maximum memory पर click कर लिए यह आपकी आपके system में जितनी RAM होगी वह उतनी maximum RAM को यहाँ पर सोगर लेगा आप पूरी पूरी memory यहाँ पर assign कर दीजे RAM के यह दोस्तों यह help करेगा आपके system को बूट करने में यह आपके system को जल्दी से जल्दी बूट कर देगा फिर आप यह करने कबाद OK पर click कर दीजे फिर यहाँ पर service menu में इसमें दोस्तों आपको कुछी नहीं करना इसको ऐसे लिविट कर दीजे त यह interface window to window vary करता है अगर यह आपका 7 हुओ या फिर 8.1 हुओ उस पर यह आपके side में इधर check box भी आएगा तो चलिए खेर उसको छोड़ देते हैं आप यहाँ पर देखेंगे तो status यहाँ पर enable or disable दो option है इसमें तो अगर आप चाते हैं कि window जब आपकी start हो उसमें आप चाते ह हो हम उसको manually start करें तो आप यहां से उसको enable or disable कर सकते हैं जैसे कि वांटर शेयर स्टोडियो इसको यह अभी मैंने फिलाल disable किया हुआ क्योंकि मेरा window तभी slow था मैंने disable किया तो यह application starting time में run नहीं होती है यह इसको मैं जब चाहूं enable कर सकता हूं तो यह window open होने कि बाद मैं इ बिद्सेंटि कराना।?. analytics नहीं भी जुशनी व सर्विसेंटेंट को cut कर देंगुआ कर देंगे। लिए यह आप में पूसर सेब करने लिए आप पूछेगा कि एक Am I wouldогgre रिस्टार्ट कुछुन तो अजित करें सिस्टम को रिचा रहने बीकरी नहीं करेंगे मिंडो करेंगे इस इस quellman करड़का हैं मतलब इस Stripe हो जाएगा, और आपका मेंडो तदेसी किसके कर लाएं झाल झाल